फ्रेंड्स, क्या आपने भी कभी चीनी में एलोवेरा जेल मिलाकर देखा है? अगर नहीं मिलाया है तो आज आप चीनी में एलोवेरा जेल जरूर मिलाकर देखिएगा, क्योंकि आज मैं आपके बालों के लिए बहुत ही वायरल हैक आपके साथ शेयर करूंगी, जिसे इस्तेमाल करते ही आपके बालों की जो ग्रोथ है वो पहले से 4 गुना तेजी से होने लगेगी। आपके बालों को भरपूर पोषण मिलेगा और बालों का झड़ना तो बिल्कुल ही रुक जाएगा। बाल इतने ज्यादा शाइन करने लगेंगे कि लोग देखते रह जाएंगे। कुछ खास चीजों से ये दुनिया का सुपर शैम्पू बनकर तैयार होगा, जिससे आपके बालों की सुपर ग्रोथ होगी। ये बहुत ही खास और आजमाई हुई रेमेडी है, जिसको इस्तेमाल करके आप अपने बालों को काला, लंबा, घना और जड़ से मजबूत कर सकते हैं। सिर्फ 2 या 3 बार के यूज से ही आपको पता चल जाएगा ये कितनी अच्छी रेमेडी है। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर भी करिएगा ताकि और लोगों का भी फायदा हो सके। इस खास रेमेडी को बनाने के लिए आपको लेनी है 1 चम्मच चीनी यानी कि शुगर। चीनी आसानी से सभी घरों में मिल जाती है। चीनी डेड सेल्स को, गंदगी को जो जमा हो जाती है उसको बाहर निकालती है। चीनी हमारे बालों के लिए बहुत ही खास मानी जाती है। यकीन ना हो तो फ्रेंड्स आप गूगल पर सर्च करके भी देख सकते हैं। ये हमारे बालों को दुगनी तेजी से प्रमोट करती है और उनको ऑयली होने से बचाती है। चीनी से आपके बाल सिल्की, शाइनिंग और स्मूथ होते हैं और साथ ही बाल आपके स्ट्रेट हो जाते हैं। आपको बालों को स्ट्रेट करने की भी जरूरत नहीं रहेगी। आपको यहाँ पर लेनी है 1 चम्मच चीनी। इसके बाद में आपको लेना है एलोवेरा जेल। दोस्तों, आप एलोवेरा के जेल के फायदे तो आप अच्छे से जानते ही होंगे। ये हमारे बालों के लिए एक वरदान है। ये बालों को जड़ से मजबूत और घना बनाता है और हमारे स्कैल्प को ठीक करता है। बहुत सारे फायदे होते हैं इससे। बालों में कैसा भी इन्फेक्शन हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, उससे ठीक हो जाती है। आपको यहाँ पर 1 ही चम्मच मिलाना है एलोवेरा जेल। अब आपको यहाँ पर अगली चीज जो ऐड करनी है वो है नारियल का तेल यानी कि कोकोनट ऑयल। नारियल का तेल हमारे बालों के लिए बहुत ही खास होता है और बहुत ही बढ़िया होता है। बालों को जड़ से काला और मजबूत बनाता है। इसके इस्तेमाल से बाल जल्दी से लंबे होने लगते हैं। इससे बालों की ग्रोथ भी बहुत ही अच्छी होने लगती है। 1 ही चम्मच आप इसमें मिलाइए नारियल का तेल। अब इसको आप थोड़ा सा मिला लीजिए। फ्रेंड्स, एलोवेरा जेल, चीनी और नारियल का तेल बालों के लिए बहुत ही खास होते हैं। आप इसे झटपट से बड़ी आसानी से और बहुत ही कम समय में रेडी कर सकते हैं। आपको ज्यादा तामझाम की कोई जरूरत नहीं है। आप इस रेमेडी को सिर्फ 2-3 बार लगाकर देखिए फ्रेंड्स, आपको खुद ही पता लग जाएगा कि आपने बिल्कुल सही चीजों को अपने बालों पर लगा लिया है। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना बढ़िया ये बन गया है। जब आप इसे अच्छे से फेंटेंगे तो चीनी जो है खुद ही अपने आप से मेल्ट हो जाएगी। फ्रेंड्स, चाहें तो आप इसे ऐसे ही अपने बालों पर लगा सकते हैं, नहीं तो आप दूसरे तरीके से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसमें मिलाइए अपना फेवरेट शैम्पू। जी हाँ दोस्तों, आप अपने बालों पर जो भी शैम्पू इस्तेमाल करते हैं वो आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। मैं यहाँ पर अभी ये वाला शैम्पू यूज करूंगी। एक पूरा पाउच आपको शैम्पू का इसमें मिला लेना है। दोस्तों, जब आप इसे अपने बालों पर इस्तेमाल करेंगे तो बाल लंबे तो होंगे ही, आपके बालों का झड़ना भी रुक जाएगा।
अब आप इसमें मिलाइए थोड़ा सा पानी। मीठा पानी आप यहाँ पर यूज़ करिए, जो आप पीते हैं वो ही आप इसमें यूज़ करिए। अब आप इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। फ्रेंड्स, जब भी आपको अपने बालों को वॉश करना हो तो इस सॉल्यूशन को ज़रूर ट्राई करिएगा और इसी से आप अपने बालों को वॉश करिए। बाल धोने से पहले आप इसी तरीके से आप इसे रेडी करिए और अपने बालों पर लगा लीजिए। नहाने से 5 मिनट पहले ही आप इसे बना सकते हैं। बहुत ही ईजी है बनाना, आप इसे झटपट से तैयार कर सकते हैं। जैसे आप शैम्पू का इस्तेमाल करते हैं वैसे ही आप इसको अपने बालों पर लगाइए। धीरे धीरे मसाज करते हुए आप इसे अपने बालों पर अच्छे से लगा लीजिए और 5 से 10 मिनट के बाद में आप अपने बालों को वॉश कर लीजिए। आपको खुद ही दिख जाएगा कि कितनी सुपर रेमेडी है। बालों का झड़ना भी दूर होगा, बालों की ग्रोथ भी बढ़ेगी, बाल काले और जड़ से मजबूत भी होंगे। तो फ्रेंड्स, बालों से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं वो सारी की सारी ठीक हो जाएंगी। तो एक बार इसको ज़रूर यूज़ करके देखिएगा। इसे हफ्ते में 2 से 3 बार इसे ज़रूर यूज़ करके देखिएगा, आपको इसके रिजल्ट खुद ही पता लग जाएंगे ये कितनी अच्छी और बढ़िया रेमेडी है। तो फ्रेंड्स, आज की रेमेडी आपको कैसी लगी तो आप ज़रूर कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा और कमेंट करके ये भी बताइएगा कि आप कौन सी सिटी से और कौन सी कंट्री से हमारे वीडियो को देख रहे हैं। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल Ayurved ke Gharelu Desi Nuskhe को ज़रूर फॉलो करिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। Thanks for watching my video. Have a nice day. Radhe Radhe दोस्तों।